नमस्कार मैं निशान्द कुमार साब सभी का सुवागत करता हूँ आपके अपने परिवार रिजल्ट गुरु में आज जो हम लोग डिसकस करने वाले हैं इससे सीपियो का जो फाइनल अंसर की आया है कि अपने आपको सेफ समझ पाएंगे और आगे की प्रिपरिशन को जारी रख पाएंगे तो मेरी बातों को थ्यान जो सुनिएगा सबसे पहले मैं आपसे यह कहना है कि भाई जो हमारे पास टोटल 15,740 वे लोगों ने एक्जाम का फॉर्म डाला था लेकिन उसमें से 14,960 विद्यार्थी वहाँ परिक्षा सेंटर पहुच पाएं है यानि 95.04 परसेंट बच्चों ने अपने उपस्तिती जताई है देखो बहुत जादा अंतर तो यहाँ पर नहीं है तो इसके रिगार्डिंग मैं आपसे कहूँगा कि कुछ बहुत जादा हेर फेर नहीं होने वाला है अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जो यूर अंडिविजर्ब कैडिगरी है उसमें दिल्ली पुलिस के लिए आपको 315 से 325 नंबर के बीच में अगर आपका है तो आप एक सेफ स्कोर में है 290 से 295 में हैं सेफ स्कोर में हो CISF में और भाई आपका CRPF, ITBP, SSB अधर जितने भी हैं उसमें 260 से लेके 265 तक अगर आपका नंबर आ रहा है तो आप अपने आपको सेफ समझ सकते हो देखो 5-10 आगे पीछे कोई फरक न नहीं पड़ता इसमें, ओके कोई कि देखो अब्यसी बात है इसमें भी 5-10 का मार्जिन रखके चलना, अगर यहां पर मैंने क्या कर दिया है न, OBC और EWS को मैंने सेम ही समझा है, क्योंकि देखो मुझे नहीं लग रहा है कि OBC और EWS में जैसा पैटर्न चल रहा है कि बहुत जादा गैप होगा, मुझे लग रहा है बहुत कैम गैप होगा, यानि दोनों बराबर ही होंगे, ऐसा मैं समझके चल रहा हूँ, तो समझो 220 से लेके 300 तक देली पुलिस, 280 से लेके 290 तक CISF और 250 से 255 तक आपके CRPF, ITBP और SSB, उसी प और यहां पर देखोगे, तो अदर के लिए 240, 245 और 230 से 240 तक अगर आप स्कूर आ रहे हैं, देखो आपको जो भी स्कूर आ रहा है, आपका स्कूर इनकिन के बीच में फिट वैट रहा है, आप एक बार ध्यान चा देख लिजी अपने कैटिगरी के अनुसार, आप उसी को मतलब रिजल्ट मानते हुए, आप आगे बढ़ सकते हैं, देखो अगर आपका ऐसा हो कि भाईसा बेटा, कभी भी रिजल्ट खराब हो ना, तो मेरी बात हमेशे याद रखना, एक बात हमेशे याद रखना, जो खोल या उसके बारे में कभी सोचा नहीं, जो हो गया, उसक अपने घर पे रहे, खूब पढ़ाई गरते रहे और रिजल्ट गुरु के साथ बने रहे, थैंक्यू